मैं आप लोगों से कहना चाहता हूं, आप नौजवान हो, आप ही से मुल्क पुलों से नहीं बनता, मुल्क कारखानों से नहीं बनता है, मुल्क मकानों से नहीं बनता है, मुल्क वहां की युवा पीढ़ी से बनता है। उसकी यंगर जनरेशन किस तरफ जा रही है इससे बनता है। और मैं आपको मिसाल के तौर पे बताऊं, जो बहुत जगह कहता भी हूं, वर्ल्ड वार सेकेंड में जब ब्रिटेन में बजट पेश किया जा रहा था तो सरकार ने सब चीजों में कटौती की, लेकिन शिक्षा की मदद मद में एक पैसा कटौती नहीं की। विपक्ष ने बहुत शोर मचाया कि शिक्षा की मद में कटौती क्यों नहीं की जा रही, तो फाइनेंस मिनिस्टर ने, प्राइम मिनिस्टर ने खड़े होकर कहा कि पुल अगर टूट गए हैं बमबारी में तो दोबारा बन जाएंगे, कारखाने तबाह हो गए नए सिरे से तामीर हो जाएंगे, घर भी दोबारा बन जाएंगे, लेकिन अगर एक पीढ़ी तबाह हो जाएगी तो दोबारा नहीं बनाई जा सकती। तो जो लोग और जो सभ्यताएं अपनी नई पीढ़ी के लिए ये निगाह रखती हैं वही दुनिया में तरक्की करती हैं। मुझे इस बात को कहने में बहुत शर्मिंदगी का एहसास है कि हम कभी से लड़ रहे हैं शिक्षा के सवालों पे, लेकिन आज भी भारत की संसद में बजट के दिनों में शिक्षा के ऊपर कोई बहस नहीं होती है। शिक्षा संसद का ये नियम है, वैदिक जी जानते हैं कि जब बजट पास होता है तो होता है कृषि का बजट है तो खेती वाले बहस करते हैं, फिर वोट होता है। शिक्षा पे बहस ही नहीं होती है। आखिर में दस पांच मद बच जाती हैं, उन्हें इकट्ठा करके और एक साथ उस पे सिर्फ बहस के बिना वोट करा ली जाती है, जिसे गिलोटीन करना यानी फांसी देना बोलते हैं। शिक्षा को 50-60 साल लगातार फांसी दी गई है और उसको कोई तवज्जो दी नहीं गई है देश में। इसी के साथ आज तक भारत के टोटल बजट का छह सैकड़ा से ज्यादा उच्च शिक्षा पे खर्चा नहीं हुआ, और शायद इसी का नतीजा हो, चूंकि क्वालिटी ऑफ एजुकेशन जो हमारे यहां है, आपके बिहार का तो मैं खैर बता ही नहीं सकता हूं, रवीश जी खुद ही बता देते हैं। छह छह साल का बैकलॉग था यूनिवर्सिटीज में जब मैं गया हूं, छह साल से छह साल पहले दाखिला हुआ था और अब तक इम्तिहान नहीं हुआ था। वो मैंने किसी तरह करके उसे दो साल किया, अब शायद वो बराबर हो रहा है एक छपरा को छोड़ के। लड़कियों को टॉयलेट के लिए ढाई ढाई किलोमीटर जाना पड़ता था पटना जैसी यूनिवर्सिटी में, जो ऑक्सफोर्ड ऑफ the east कही जाती थी। और बहुत सारी अनियमितताएं थी, खैर वो लंबी बात हो जाएगी। बीएड के कॉलेज थे, 103 कॉलेज तो नेताओं के थे, जिनमें कोई फैकल्टी नहीं थी, क्लासेज नहीं लगती थी, दाखला हो जाता था और डिग्री मिल जाती थी। मैंने सबका सेंट्रलाइज्ड इम्तिहान कर दिया और मेरे ऊपर जो दबाव आए मैं उसका बयान नहीं कर सकता हूं। मुझे पब्लिकली कहना पड़ा कि भाई मुझे आपकी मदद चाहिए, मैंने ये पंगा ले लिया है और मैं इसको करके जाऊंगा। और वो हुआ, ऐसा इम्तिहान हुआ कि जिसमें कलेक्टर भी ड्यूटी पे था, कमिश्नर भी ड्यूटी पे था, एसडीएम भी ड्यूटी पे था और हर एग्जाम के हॉल में हमने जैमर लगाए हुए थे, क्योंकि आजकल इससे भी नकल होती है, ये जो नई चीज आई है। और नकल बिहार में तो कैसी कैसी नकल होती थी, उसको रोका। तो मैं कुल मिला के कहना चाहता हूं कि जो कौमें और जो लोग शिक्षा को तवज्जो देंगे वही आगे बढ़ेंगे। पूरी दुनिया का जो लिखित इतिहास है वो, हाँ मैं जो बता रहा था, क्वालिटी एजुकेशन, हमारे देश में सिर्फ बारह या तेरह लोगों को नोबेल प्राइज मिला, जिनमें से छह विदेशी हैं और एक मदर टेरेसा है, तो पांच को ही गिन लो आप। और दुनिया का क्या है, हार्वर्ड को एक सौ अट्ठावन, यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज को 118 Nobel prize, university of California को 107 है, शिकागो को अट्ठानवे हैं, कोलंबिया को छियानवे हैं, और हमारे जो बारह लोग हैं उनमें भारतीय सिटीजन सिर्फ पांच। अगर बेहतर, रमाशंकर जी, मैं तो आश्वस्त हूं कि जिस तरह का माहौल मैंने आपके यहाँ देखा है, बच्चे पढ़ेंगे, आप जिस तरह की तालीम दे रहे हैं, इन्हीं में से कोई लोग निकलेंगे जो नोबेल प्राइज लाएंगे। और रवीश जी, आपको भी मैं खुश करने के लिए नहीं, ईमानदारी से बता रहा हूं कि पहले एक दो नोबेल प्राइज में बिहार का बच्चा जरूर होगा, क्योंकि इतने मेधावी हैं वहां के बच्चे। दिल्ली की खराब से खराब बस्ती के एक कमरे में चार चार बच्चे आके पढ़ते हैं और चार के चार आईएएस में सिलेक्ट होते हैं। आजकल आपने देखा होगा सीबीआई में घमासान मचा हुआ है, सारे जो अफसर हैं घमासान वाले सब बिहार के हैं। दिल्ली की ब्यूरोक्रेसी में सब बड़े बड़े अफसर बिहार के हैं। तो बिहार में विलक्षण प्रतिभा है बच्चों में, और वहां के बच्चे आगे जाएंगे अगर वहां के नेता उनकी मदद करें, उनको क्वालिटी एजुकेशन दें। मैं बहुत लंबा कर गया, मैं सिर्फ आप लोगों से कहना चाहता हूं, मेरे पास देने को उपदेश नहीं है, लेकिन हम गांधी जी का बहुत नाम लेते हैं। ये बैठे हुए हमारे राजकुमार जी, ये तो बिल्कुल एकदम गांधी को जीते भी हैं, बोलते नहीं हैं। गांधी को हमने चरखा बना के रख दिया कि गांधी जी माने चरखा, गांधी जी माने और ऐसी चीजें बना दिया, लेकिन गांधी जी का मतलब था अन्याय का प्रतिकार जो लोहिया ने कहा है, जो अन्याय का विरोध करता है वही गांधी है, वही गांधीवादी है। आप नई पीढ़ी के लोगों को मैं एक ही बात कहना कहना चाहता हूं कि अपनी यूनिवर्सिटी में भी, इसके बाहर में भी और जीवन में भी अन्याय का प्रतिकार करने की आदत डालो। जब आप अन्याय से लड़ोगे तो समाज ठीक होगा। फ्रांस का एक स्टूडेंट मूवमेंट हुआ था उन्नीस सौ अड़सठ में, उसमें कोहन बेंदित नाम का नेता था। हम लोग अपने यहाँ लड़ रहे थे, वो वहां लड़ रहे थे। तो उसने एक दीवार पे एक नारा लिखा था कि society is a carnivorous flower. Biology के लड़के जानते होंगे कार्निवोरस फ्लावर एक ऐसा फूल होता है जिस पे अगर तितली बैठ जाए तो बंद हो जाता है और उसको खा जाता है। यही भारत का समाज है। जब निकलोगे तो आदर्शवाद से भरे हुए निकलोगे, ईमानदार निकलोगे। आईएएस और आईपीएस होगे तो पहली पोस्टिंग में नेता आपसे तंग आ जाएंगे चूंकि आप ईमानदारी से काम करोगे। लेकिन शनै शनै समाज आपको अपने अंदर समो लेता है। रिश्तेदार कहेंगे मौका मिला इसी में कुछ कर लो, पत्नी अलग कहेगी, दोस्त अलग कहेंगे कि देखो उसने इतना कर लिया। मेरा एक दोस्त था किरण पाल, जानते हैं रमाशंकर जी, उसको हम लोगों ने टिकट दिला दिया एमएलए का, और वो यूपी के सबसे अच्छे एमएलए में साबित हुआ। एक दिन रोता हुआ मेरे पास आया कि भाई साहब मेरी माँ से बात कर लो। मैं क्या हुआ? कहने मेरे एक चचा का लड़का है, वो कोयले का काम करता है और उसने बड़ी हवेली बना ली है गांव में। मेरी माँ मुझे रोज ये कहती कि तेरा मचार डालेंगे, घर नहीं बना तेरे से, उसने हवेली बना ली है। तो ये जो माएँ, भाभियाँ, चाची, ताइयाँ, पत्नियां, मोहल्ला, पड़ोस, दोस्त, ये आपको किसी काम का नहीं छोड़ेगा अगर आप तय नहीं करोगे कि ईमानदारी के साथ रहना है, ईमानदारी के साथ काम करना है और अन्याय का प्रतिकार करना है। सबसे बड़ा उपदेश आपको देने के लिए मेरे पास यही है। और दूसरा ये है कि ऐसी कोई चीज नहीं है जो आप हासिल ना कर सकते हो। ये तो सही है, रवीश जी कह रहे हैं बढ़िया कॉलेज, बढ़िया कॉलेज हो, बढ़िया टीचर्स हो, सुविधाएं हो, इनके बिना तो खैर नहीं बनेगा, मैं भी मानता हूं। लेकिन मैं देश के एक हजार नाम बता सकता हूं जो पैदल चल के बीस बीस कोस जाते थे और उन्होंने जिंदगी में बड़ी कामयाबियां हासिल की हैं। अगर तय कर लोगे कामयाब होना है, अगर तय कर लोगे कुछ हासिल करना है, तो किसी चीज की जरूरत नहीं है, आप कामयाब हो जाओगे। तो मैं बहुत लंबा हो गया, मैं बहुत काम की बातें करता, पर आज की तो मैं बात रवीश जी पे डाल के छूटना चाहता हूं कि <laughs> इन्होंने मुझे फैक्स मशीन में लगा दिया और इसमें से जो निकला मैंने आपके सामने पेश कर दिया। आखिर में सब लोग बहुत अच्छा बोले। जनरल साहब तो हमारी शान है, डॉक्टर स्वरूप सिंह जी हमारे बड़े होते थे, वाइस चांसलर थे इनके रमाशंकर जी की यूनिवर्सिटी के।
वो इन्हीं के जिले के थे। उन्होंने मुझे बताया था कि चौधरी छोटू राम जी विश्व युद्ध के ज़माने में आए, बच्चों को भर्ती कराने के लिए सोनीपत में गए तो वहाँ चूंकि सिंचाई थी, चौधरी लोगों पे पैसा था, उन्होंने मना कर दिया। फिर इनकी तहसील में आए, वहाँ पानी नहीं था, तो लोगों ने कहा ले जाओ बच्चों को। तो इनके यहाँ पहला बच्चा सिपाही भर्ती हुआ, दूसरी जनरेशन में वो लेफ्टिनेंट हो गया, तीसरी में वो कर्नल हो गया, और अब तो इनके तो गांव-गांव में ब्रिगेडियर और गांव-गांव में जनरल्स हैं। ये उसी संघर्ष की जगह से निकले हैं जहां के लोगों ने अपने बच्चों को वर्ल्ड वार सेकंड, एक एक गांव ऐसा है, हमारे यहाँ बुलंदशहर में एक गांव है जिस एक गांव से दो सगे भाइयों को विक्टोरिया क्रॉस मिला था। ये किसानों के बच्चे थे जिनका गुजारा नहीं होता था, उन्होंने भेज दिए थे और इन्होंने कामयाबी करके दिखाई। भाई, भाई आया तो उसने भाई के बच्चे पढ़ाए, फिर उसने दूसरे के बच्चे पढ़ाए, फिर वो सैनिक स्कूल में जाने लगे, फिर वो सिलेक्ट होने लगे और अल्टीमेटली जो फाइनेस्ट सोल्जर है देश का, जिसका नाम जनरल सिहाग है, वो हमको उस जगह से हासिल हुआ। सब लोगों ने बहुत बढ़िया तकरीरें की और ऐसे वक्त में जिसके पास बढ़िया तकरीर ना हो उसको यही कहना चाहिए कि देखिए तकरीर की लज्जत के उसने जो कहा, मैंने ये समझा के गोया यही मेरे दिल में था। तो मैं औरों का जो कहा हुआ है उसी को आप मेरे हिस्से में मान के मुझे क्षमा करें। बहुत बहुत धन्यवाद।